Study I Q I A S, अब तैयारी हुई affordable।
Good morning everyone. So today is a very special day. सबसे पहले तो very happy Ganesh Chaturthi to all of you. उसके बाद पार्लियामेंटेरियंस आज पार्लियामेंट की जो नई बिल्डिंग है उसमें जाने वाले हैं। एंड फाइनली जो कल शाम से न्यूज वायरल हो रही है कि उन्नीस सौ सत्तर से जो सक्सेसिव गवर्नमेंट स्ट्राइक कर रही थी कि जी विमेन को Lok Sabha और सभी की सभी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि स्टेट्स की विधानसभाओं में तैंतीस परसेंट का रिजर्वेशन मिले, उसको फाइनली कल कैबिनेट ने शाम को नॉट दे दी है। और ये माना जा रहा है कि कल यानी कि वेडनेसडे को वो बिल कंसिडर करा जाएगा। एंड अगर ये बिल पास हो जाता है तो then you can finally conclude कि अगर हम आज के भारत के अमृतकाल के भारत की पचहत्तर इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस तक के भारत की बात करें तो ये एक लैंडमार्क स्टेप है towards women empowerment, equality ensure करने के लिए। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास में ये सब देखेंगे कि विमेन रिजर्वेशन को जो कैबिनेट नॉड मिला है, उसके बाद कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है women reservation bill को। सबसे इंपॉर्टेंट बात की जो जयराम रमेश है, which is not from the ruling party, ये ऑपोजिशन पार्टीज भी इस डिसीजन को welcome कर रही हैं, तो सभी पार्टीज का कंसेंसस है, ये भी बहुत एक बड़ी बात है, राइट। क्योंकि पिछले जो भी सक्सेसिव फेलियर्स हुए उन्नीस सौ सत्तर से सरकारें ट्राई कर रही हैं, ऐसा नहीं है कि उन्होंने ट्राई नहीं किया, बट फेलियर का कारण था कि उन्हें बाकी की ऑपोजिशन, बाकियों की सपोर्ट नहीं मिली। तो इस टाइम पे जो बाकी पार्टीज हैं उनकी भी सपोर्ट है। उसके बाद अगर आपने आज का इंडियन एक्सप्रेस देखा हो तो उसमें ये था कि जी कोटा विद इन कोटा का कॉन्सेप्ट, तो ये भी देखेंगे आज की क्लास में कि अगर विमेन रिजर्वेशन आता है तो कोटा विद इन कोटा कैसे प्रोवाइड करेंगे, क्या प्रोसीजर है इसका। उसके बाद ये भी देखेंगे कि उन्नीस सौ छियानवे में, ये भी आज आज के न्यूज़पेपर में आर्टिकल था कि ब्रॉड कंसेंसस नाइनटीन नाइंटी सिक्स में बन गया था लेकिन वो फेल हुआ। कंप्लीट टाइमलाइन देखेंगे, राजीव गांधी जी के टाइम पे क्या हुआ, नरसिम्हा राव के टाइम पे क्या हुआ, आई के गुजराल जी के टाइम पे क्या हुआ, अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे क्या हुआ, moving on to Manmohan Singh government and then finally to the present government. ठीक है, एंड प्रेजेंट गवर्नमेंट में भी जब हम बढ़ेंगे तो उसमें कंप्लीटली देखेंगे जी कि स्वच्छ भारत में विमेन का जो उन्होंने एम्पावरमेंट करी, उज्ज्वला स्कीम से एम्पावरमेंट करी, फाइनली ट्रिपल तलाक और ट्रिपल तलाक से अब thirty three percent reservation to the women. ठीक है, और अगर ये चीज हो जाती है तो Women Empowerment के क्षेत्र में trust me it is going to, हम बिलीव कर सकते हैं कि हाँ एटलीस्ट Gender Equality में तो आफ्टर सेवेंटी फाइव ईयर्स हम एक लैंडमार्क स्टेप पे पहुंच गए। चलिए सबसे पहले before initiating this class discussion करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट देखेंगे, पॉलिटिकल नजरिया देखेंगे, क्या पॉजिटिव चांसेस हैं लेकिन कुछ नेगेटिव चांसेस भी हैं, चैलेंजेस भी आएंगे उनको भी देखेंगे। सब कुछ स्टार्ट करने से पहले वो विमेन जिन्होंने भारतीय इंडिपेंडेंस जो हम आज ये आज़ादी मान रहे हैं उनके पीछे जो कंट्रीब्यूशन रहा है, पहले उनको हल्का सा याद कर लेते हैं। Because आज भी अगर कहीं से भी अगर माना जाता है कि आफ्टर लाइफ होती है तो ये आज के डिसीजन को देख रहे होंगे तो ट्रस्ट मी अपने दिल में वो बहुत खुश होंगे। ठीक है, कादम्बिनी गांगुली जी है ना, पॉलिटिकल स्फीयर में जब कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ तो स्पीच दी इन्होंने एटीन एटीज़ में, तो she was initiation. उसके बाद सरोजनी नायडू जी, उसके बाद रानी लक्ष्मीबाई, अगर हम अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट की बात करें, बेगम हजरत महल जो लखनऊ से थे उनकी बात करें। उसके बाद अरुणा आसफ अली नाइनटीन फोर्टी टू में जब क्विट इंडिया मूवमेंट थी तो जो अंडरग्राउंड रेडियोज चलते थे, राइट, तो उसके पीछे इनका हाथ था। उसके बाद अगर चिट्टागोंग आर्मरी रेड की बात करें तो कल्पना दत्ता जी। तो all these faces are there, इनको याद करके आज की क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि जी इन सब चीजों की जरूरत क्या है, विमेन रिजर्वेशन हमें चाहिए क्यों। सबसे बड़ा उसके पीछे जो रीजन पोर्ट्रे करा जा रहा है वो ये है कि अगर उनकी विमेन की पॉपुलेशन अभी भारत में हम देखें और उनके पॉपुलेशन के हिसाब से उनका लीडरशिप रोल देखें, वो दोनों में समानता नहीं है। ठीक है, दो रिपोर्ट हैं हमारे पास। अगर आप सेंसस की बात करो, सेंसस के हिसाब से लगभग दो हज़ार ग्यारह का सेंसस ये बोलता है कि अगर आप अनुपात देखो मैन और विमेन की पॉपुलेशन की, तो अगर हजार आदमी हजार आदमी के पीछे नौ सौ तैंतालीस विमेन है। उसके बाद हमारे पास दो हज़ार इक्कीस में एक सर्वे आता है, अब बी बी सी की साइट पे देखिए, यहाँ ये हिंदू से मैंने आर्टिकल कोट करा है, तो उसका नाम है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। ये बोलता है कि दो हज़ार इक्कीस तक, क्योंकि पिछला सेंसस दस साल पहले काउंट करा गया था, ये बोलते हैं कि विमेन ने मेन को आउट नंबर कर दिया है। अगर हम इंडिया एज अ होल देखें तो हजार अगर आदमी है तो हजार आदमियों के पीछे एक हजार तेईस विमेन है। ठीक है, तो ये इस कोर्ट का डेटा है। लेकिन अगर हम इस रिपोर्ट को देखें उसके अकॉर्डिंगली Lok Sabha में अगर सौ आदमी है तो उनके पीछे विमेन कितनी है, चौदह पॉइंट नाइन चार परसेंट, यानी कि पंद्रह परसेंट के लगभग। अगर हम राज्यसभा में देखें तो सिर्फ चौदह परसेंट। तो ये बैलेंस नहीं बन रहा, इसकी वजह से बहुत जरूरत है। उसके बाद अगर हम इंटरनेशनल डेटा भी देखें, ठीक है, तो यू एस जैसी कंट्री आती है बहत्तर नंबर पे और जिसकी अनुपात है अट्ठाईस परसेंट, हमारी सिर्फ चौदह परसेंट है सर। ठीक है, एंड सबसे बड़ी फॉर your surprise वो कंट्री जो आप सोच भी नहीं, आपको अगर मैं पूछूं कि भाई विमेन रिप्रेजेंटेशन सबसे ज्यादा कहां मिलती होगी, सबसे पहले दिमाग में आएगा सर नॉर्डिक कंट्रीज, है ना, नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन, स्विट्जरलैंड। नहीं, सबसे ज्यादा विमेन रिजर्वेशन अगर है कहीं पे as a political leadership role में तो वो है रवांडा में। ठीक है, तो ये भी एक फैक्ट, ठीक है, अच्छा है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगर हम देखें कि जी स्टेट लेवल पे क्या हालचाल है, तो स्टेट लेवल पे अगर मैं नेशनल एवरेज की बात करूं, ये वैसे मैंने चार्ट यहां पे कोट कर दिया, नेशनल लेवल के ऊपर अगर स्टेट विधानसभाओं को देखें तो एवरेज आठ प्रतिशत विमेन रिप्रेजेंटेशन की, अगर मान लीजिए कहीं पे सौ मेंबर की विधानसभा है तो उसमें से सिर्फ आठ विमेन है। तो क्या ये जस्टिफाइबल है? पॉपुलेशन तो अभी ज्यादा भी हो रही है, मान लीजिए अनुपात तो अभी बढ़ रहा है आदमियों से, हजार के बदले एक हजार तेईस वुमेन है, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप कहां पे है? ठीक है, तो ये सबसे बड़ी नीड है। उसके बाद अगर मैं आपको गुजरात की बात बताऊं तो एक सौ बयासी मेंबर की विधानसभा, उसमें से भी आठ प्रतिशत विमेन है। हिमाचल की अगर बात करें तो अभी जो इलेक्ट होके आई है सिक्सटी सेवन मेन है और सिर्फ एक विमेन है, राइट। और नेशनल एवरेज की हमने बात कर ही ली।
उसके बाद इस सबको समझने के लिए कोटा विद इन कोटा, कैसे रिजर्वेशन मिलेगी विमेन को, इसका कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट क्या है, हमें दो कॉन्सेप्ट समझने होंगे। आज तक आप लोगों ने रिजर्वेशन के लिए जो भी नॉर्मल नियम सुने हैं कि रिजर्वेशन कैसे मिलती है, उसको हम क्लासिफाई करते हैं वर्टिकल रिजर्वेशन में। तो रिजर्वेशन दो तरीके की होती है। अगर मैं आपको बोलूं <clears throat> कि मान लीजिए ये प्रॉपर हंड्रेड पीपल हैं, ठीक है, हंड्रेड में से अभी लेट से जो पचास या चालीस लगा लीजिए, they are general, दस ई डब्ल्यू एस हैं, ठीक है, सत्ताईस आर ओ बी सी, एंड ये दोनों कैटेगरीज हैं एस सी एस टी के। तो ये क्या होगा, इसको बोलते हैं वर्टिकल रिजर्वेशन, कि एक समाज में अगर सौ सौ लोग हैं तो उनमें से ये श्रेणियां बांटी गई हैं रिजर्वेशन के आधार पर, राइट। लेकिन दूसरा कॉन्सेप्ट आता है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का, जिसको बोलते हैं रिजर्वेशन विद इन रिजर्वेशन। अगर मैं आपको एक साधारण एग्जांपल दूं तो मान लीजिए आपने सुना होगा P W D, persons with disabilities, है ना, जो लोग ऐसे होते हैं जिनका कोई body part is not properly functional, है ना, तो भगवान की चलो जो भी है उसकी वजह से उनका body part is not functional, accident की वजह से, बाय बर्थ, कोई भी रीजन हो सकता है उसकी वजह से। लेकिन वो लोग जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड लोग हैं या फिजिकली स्पेशल एबिलिटीज वाले लोग हैं, उनको वो जनरल कैटेगरी में भी हो सकते हैं, वो लोग आपके ई डब्ल्यू एस में भी हो सकते हैं, वो लोग आपके ओ बी सी कैटेगरी के भी हो सकते हैं, वो लोग आपकी एस सी एस टी श्रेणी में भी हो सकते हैं। तो हमने क्या करा कि अगर ऐसे कुछ लोग हैं जिनको स्पेशल कंडीशंस चाहिए, स्पेशल अटेंशन चाहिए, उनको हम क्या करते हैं, हर एक श्रेणी में पांच परसेंट रिजर्वेशन दे देते हैं, ठीक है। यानी कि अगर चालीस लोग हैं इधर तो चालीस लोगों में से पांच परसेंट जो रिजर्वेशन होगी वो पी डब्ल्यू डी की होगी, ठीक है। अगर मान लीजिए दस इधर ई डब्ल्यू एस है तो दस में से भी पांच परसेंट रिजर्वेशन पी डब्ल्यू डी की होगी, तो वो पी डब्ल्यू डी वाली रिजर्वेशन हर एक श्रेणी में होगी। तो ये रिजर्वेशन विद इन रिजर्वेशन ये कहलाती है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, ठीक है। तो मान लीजिए अगर चालीस लोग जनरल कैटेगरी के हैं, जनरल कैटेगरी का पांच परसेंट चालीस का हम निकालेंगे तो वो दो आएगा। तो दो लोग पी डब्ल्यू डी वाले अगर रिजर्वेशन चालीस लोगों के बीच में ले रहे हैं तो उसको बोलेंगे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। कुछ ऐसा ही रिजर्वेशन हम देने का सोच रहे हैं विमेन को, ठीक है। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, यहां पे मैंने ये जो डायग्राम ड्रॉ करा है ये इसलिए करा है आपको ये हिंट देने के लिए कि Lok Sabha और राज्यसभा पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं। रिजर्वेशन का जो कॉन्सेप्ट है राज्यसभा में नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। रिजर्वेशन का कॉन्सेप्ट है सिर्फ Lok Sabha में। अगर आप इस रिजर्वेशन क्राइटेरिया की बात करो जो कि general category, E W S, O B C, S C और एस टी में डिवाइड करता है, ये चलती है एकेडमिक फील्ड में, यानी कि एडमिशंस वगैरह लेने के लिए या जॉब लेने के लिए। Lok Sabha में इनमें से ई डब्ल्यू एस वाली कैटेगरी और ओ बी सी वाली कैटेगरी कट जाती है।
ठीक है। और Lok Sabha में फिर हर एक, मतलब जब भी गवर्नमेंट को लगता है वो एक डीलिमिटेशन कमीशन बैठाती है। डीलिमिटेशन कमीशन मतलब वो ये डिसाइड करता है कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी कितनी कैटेगरी में होगी, वहां पे पॉपुलेशन कितनी जाएगी, this and that. पर साथ में ही वो रिजर्वेशन की सीट्स भी निर्धारित करता है। अगर आप इस वाले डिलिमिटेशन की देखो तो तीन कैटेगरीज में लोग बटेंगे, क्योंकि बाकी रिजर्वेशन श्रेणियां तो है नहीं, ये वाले लोग जनरल हैं, ठीक है। तो अभी वाले Lok Sabha ने बोला है कि एससी को साढ़े पांच सौ में से शेड्यूल कास्ट को चौरासी सीट्स मिलेंगी और एसटी श्रेणी को सैंतालीस सीट्स मिलेगी साढ़े पांच सौ में से, और बाकी सीट्स होंगी जनरल कैटेगरी, लगभग चार सौ दस के करीब सीट्स बनेंगी आपकी। तो अब वाली जो रिजर्वेशन होगी विमेन की अगर तैंतीस परसेंट आता है तो वो कैसे आएगी? ऐसा नहीं है कि मान लीजिए कि सौ बंदों की स्ट्रेंथ है तो उसमें से तैंतीस सीट्स डायरेक्टली विमेन को दे दी जाएंगी, नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो डिवीजन क्राइटेरिया क्या रहेगा अपना? मान लीजिए ये चौरासी एसटी हैं, एससी हैं, सैंतालीस are S C S T and चार सौ दस जनरल हैं। तो चौरासी में से जब चौरासी एससी पीपल अपनी एससी रिजर्व्ड सीट से इलेक्ट होके आ रहे होंगे, तब इनमें से तैंतीस परसेंट जो सीट्स होंगी उनमें से सिर्फ विमेन कैंडिडेट ही आएगा या विमेन कैंडिडेट ही खड़ा करा जाएगा। ऐसे ही इनमें से इनमें भी तैंतीस परसेंट आएंगी एंड इनमें से भी तैंतीस परसेंट आएंगे। तो कुछ इस तरह से रिजर्वेशन दिया जाएगा। अगर मैं बोलूं कि ये फिगर Lok Sabha और स्टेट विधानसभा असेंबली के लिए भी वैलिड है, नहीं, इनमें से क्या क्या कट जाएगा? सबसे पहले तो ई डब्ल्यू एस वाला कट जाएगा, है ना, उसके बाद ओ बी सी भी नहीं है, तो बचेगा सिर्फ ये वाली कैटेगरी और ये वाली कैटेगरी, इनकी सीट्स बढ़ा दी जाएंगी जो ये है। क्लियर? तो जो अभी रिजर्वेशन आएगी, जो पहले से सिलेक्ट होकर आगे से आ रहे थे उनमें से तैंतीस परसेंट काउंट करा जाएगा, उनमें से तैंतीस परसेंट वुड बी विमेन। चलिए, और इसी कॉन्सेप्ट को बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। क्लियर? चलिए, उसके बाद अगर मैं प्रेजेंटली बात करूं तो पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं, Lok Sabha और राज्यसभा। Lok Sabha के पांच सौ पचास मेंबर हैं, तो पांच सौ पचास मेंबर में से कम से कम एक सौ बयासी विमेन को अभी तैंतीस परसेंट के हिसाब से रिजर्वेशन मिलेगी। लेकिन ये एक सौ बयासी आएंगे कहां से? वहीं से। चौरासी का या चौरासी चौरासी का तैंतीस परसेंट, सैंतालीस का तैंतीस परसेंट, चार सौ दस का तैंतीस परसेंट, वो तीनों कैटेगरी से तैंतीस परसेंट मिलके आएंगे तो वो बनाएगा एक सौ बयासी। अगर आपको कोई बोले कि जी राज्यसभा में ढाई सौ मेंबर हैं तो यहां पे भी तिरासी विमेन होना अनिवार्य होगा, आप उसको क्या जवाब दोगे? नहीं, ये गलत है। क्यों? राज्यसभा में रिजर्वेशन का कॉन्सेप्ट नहीं है। ठीक है, अगर राज्यसभा में एस सी एस टी का रिजर्वेशन का कॉन्सेप्ट नहीं है तो विमेन रिजर्वेशन कॉन्सेप्ट भी नहीं आएगा। तो प्रेजेंटली जो कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है, आप लोगों के दिमाग में ये बात होनी चाहिए, सिर्फ Lok Sabha और स्टेट विधानसभा असेंबलीज के लिए होगा। क्लियर? चलिए, उसके बाद अगर आगे बढ़े तो same scenario state legislative assemblies में भी अपनाया जाएगा, चाहे वो पंजाब की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, फिर महाराष्ट्र की है, चाहे वो तमिलनाडु की है, चाहे वो बिहार की है। तो यहां पे भी कई स्टेट्स ऐसी हैं जो बड़ी स्टेट्स हैं, जैसे कि महाराष्ट्र का एग्जाम्पल लगा लीजिए, वहां पे भी दो हाउस होते हैं। नॉर्मली स्टेट्स में विधानसभा होती है, लेकिन कई स्टेट्स में विधान परिषद भी होता है। तो क्या ये विमेन रिजर्वेशन विधान परिषद के लिए रहेगा? जवाब है नहीं। कहां पे रहेगा? सिर्फ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधान विधानसभा में। क्लियर? चलिए, कितना रहेगा? तैंतीस परसेंट। कैसे आएगा? उसी तरीके से जैसे हमने Lok Sabha में देखा। चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तीसरा लेवल जो गवर्नमेंट का है वो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के जरिए आया था, यानी कि लोकल गवर्नमेंट्स का लेवल। उसमें भी दो लेवल हैं, पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज का। तो उस लेवल पे जो विमेन रिजर्वेशन है वो ऑलरेडी दे दी गई थी नाइनटीन नाइंटी थ्री में ही, जब ये लाए गए थे। ठीक है, तो अगर आप लोकल लेवल वाली गवर्नमेंट की बात करो, म्यूनिसिपैलिटीज पंचायत लेवल की बात करो, तो वहां पे रिजर्वेशन विमेन को मिनिमम तैंतीस परसेंट तो देनी ही देनी है। लेकिन हमने ये ट्रेंड ऑब्जर्व करा कि बीस ऐसे राज्य हैं भारत में जिन्होंने रिजर्वेशन पचास प्रतिशत तक दे दी है। ठीक है, तो आगे जाके हम ये भी देखेंगे कि ये पचास परसेंट की जो रिजर्वेशन दी गई है ये कैसे सरकार के लिए एक एग्जाम्पल बनी, एक एज आ क्या उसको बोल सकते हैं हम, सरकार के लिए एक एग्जाम्पल बनी। सॉरी जस्ट अ मिनट। हाँ, और सरकार को इसने मोटिवेट करा कि भाई ये चीज अच्छे रिजल्ट्स लेके आई है Women Empowerment के क्षेत्र में, तो हम इसको नेशनल लेवल पे भी इंप्लीमेंट करें। ठीक है, उसके बाद अगर आप एस सी एस टी की पॉपुलेशन देखो तो जैसे डीलिमिटेशन कमीशन है वो निर्धारित करता है Lok Sabha के लिए, है ना, लेकिन एस सी एस टी की जो लोकल बॉडीज में रिजर्वेशन है उस पर्टिकुलर पंचायत में उनकी पॉपुलेशन क्या है उस बेसिस पे वो चीज डिसाइड, या उस स्टेट में उनकी पॉपुलेशन क्या है, सॉरी, उस बेसिस पे डिसाइड करी जाएगी। और ओबीसीज की जो कितनी रिजर्वेशन ओबीसीज को देनी है वो डिसाइड करा जाएगा उस राज्य के स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा। क्लियर? चलिए, तो तीनों लेवल्स पे अभी I hope आपको रिजर्वेशन का प्रोसीजर बिल्कुल क्लियर है, कैसे दिया जाता है। और अभी अगर कैबिनेट लेके आ रहा है तो वो सिर्फ Lok Sabha और स्टेट विधानसभा के लिए, और वहां पे भी कैसे दिया जाएगा, वो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन से। ठीक है, चलिए उसके बाद if we move ahead तो ठीक है, अच्छी चीज है, वेल एंड गुड, विमेन को एम्पावर करेगी, पॉजिटिव्स क्लास के लास्ट में देखेंगे, इसके बाद हम टाइमलाइन देखने वाले हैं। लेकिन जो दो मुख्य प्रॉब्लम्स या चैलेंजेस लगते हैं कि उभर के आ सकते हैं वो है जी, सबसे पहला तो सरपंच पति का इशू। ठीक है, सरपंच पति के इशू में कि हमने ये एक प्रॉब्लम पाई कि ठीक है लोकल बॉडीज में विमेन को रिजर्वेशन मिला, विमेन सरपंच भी बन के आए। लेकिन बहुत जगह पे ये देखा जाता था कि जहां पे किस पंचायत में जिस साल रिजर्व्ड सीट विमेन की आती थी तो विमेन को कैंडिडेट नियुक्त तो करा जाता था, लेकिन उनको यूज कैसे करा जाता था? मान लीजिए किसी का हस्बैंड बहुत टाइम से वहां पे सरपंच है या वो सरपंच की तरह खड़ा होना चाहता है, लेकिन सीट आ गई विमेन की, वो एज अ पपेट कैंडिडेट होता है ना, जो कठपुतली टाइप्स कैंडिडेट्स, मतलब एज अ, बिल्कुल आप शब्दों पे मत जाइएगा लेकिन एज अ मेटाफर है ये, तो कठपुतली टाइप पपेट कैंडिडेट्स की तरह उन्हें खड़ा कर देते हैं। तो देखा क्या जाता है कि नाम के चलते हुए तो एक विमेन ही रिप्रेजेंटेटिव है, विमेन ही सरपंच है, लेकिन पीछे से गाइडिंग फोर्स फिर भी मेल्स की रहती है। तो यही इशू अभी भी आ सकता है Lok Sabha की रिजर्वेशन के केस में। ठीक है, सेकंड है जी एक्सेप्टेंस, ये बहुत एक बड़ा रोल प्ले करेगा। अगर आप एक्सेप्टेंस की बात पूछो, ठीक है हम उनको अपॉर्चुनिटी दे देंगे, विमेन को एक अपॉर्चुनिटी दे दी जाएगी कि जी आप आओ Lok Sabha में बैठो, पर क्या उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग असल में उस औरत को अपना लीडर एक्सेप्ट करेंगे? भारत में जो पेट्रियार्की रची हुई है इस सोसाइटी में, क्या वो पेट्रियार्की इन विमेन को कभी as a psychologically mental level पे, बिहेवियरल लेवल पे इन विमेन को लीडर एक्सेप्ट होने देगी? उसके लिए सरकार को कदम उठाने पड़ेंगे। For an example Kiran Bedi ji की एग्जाम्पल ले लीजिए, she was an I P S, तो उनको अपॉर्चुनिटी मिली लेकिन उन्होंने उस पर कैपिटलाइज करा और आज लोग किरण बेदी जी की एथिक्स में एग्जाम्पल कोट करते हैं एज अ लीडरशिप। आप अवनी चतुर्वेदी के एग्जाम्पल ले लीजिए जो पायलट थी। उसके बाद आप अगर ये डॉक्टर थे जो श्रीवास्तव, who was the women behind Chandrayaan mission, उनकी एग्जाम्पल ले लीजिए जिनका लीडरशिप रोल था उसके पीछे। उसके बाद अगर आपको आपको मैं यंग विमेन की एग्जाम्पल दूं तो पंजाब यूनिवर्सिटी जो चंडीगढ़ में है वहां पे इलेक्शंस हुए तो सात एस ए टी एच सत नामक एक पॉलिटिकल पार्टी मान लीजिए या पॉलिटिकल बॉडी थी जिनके जिन्होंने अपनी जो कैंडिडेट थी वो एज अ विमेन कैंडिडेट को खड़ा करा था। नाम था रमनीक जोत कौर, I guess Ramneek जो, जोत कौर या तो वो नाइनटीन इयर्स ओल्ड लड़की थी और वो इस साल पंजाब यूनिवर्सिटी की I guess youngest vice president बनी है। तो इस तरह से अगर लड़कियों को लीडरशिप का रोल दिया जाएगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज होगी वो ये देखना होगा कि उनको एक्सेप्टेंस कितनी है उसमें। तो वो एक्सेप्टेंस आप लोगों का भी काम है। सरकार ने अपना काम कर दिया, women will be coming to the forefront, but accepting them as your leaders, having faith on them. जैसे घर में आप अपने मम्मा पे ट्रस्ट करते हो कि हाँ she is running my family, कोई भी प्रॉब्लम होती है I can go to her, financial matters हमारी फैमिली के वो रन, आज भी बहुत परिवार ऐसे हैं जहां पे जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं वो आज भी विमेन रन करती हैं और हमें उन पे विश्वास है, तो ऐसा ही विश्वास हमें यहां पे लाना पड़ेगा।
ठीक है, फिर वो जो सरकार के उठाए कदम है वो एक्चुअलाइज हो पाएंगे संसार में, एंड then हम रियली बोल पाएंगे कि अमृतकाल पचहत्तर साल के बाद अगर सरकार ने कोई विमेन डेवलपमेंट का कदम उठाया तो हम उसमें बराबर के हिस्सेदार हैं एंड Women Empowerment भारत में असली लेवल पे हो रही है। क्लियर? चलिए, उसके बाद अगर आप ऐसे ही UPSC का तैयारी करना चाहते हैं तो we have brought P two I course for you. तीनों लैंग्वेजेस में है, English, English and Hindi as well. ये कोर्स ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर से शुरू हो रहा है एंड इसमें हम प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की आपकी तैयारी कराएंगे। मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम भी इसके बीच में ही इनकलकेटेड है। और ये कोर्स है सेवेंटी थाउजेंड का। अगर आप डिस्काउंटेड प्राइस पे से लेना चाहते हो that is twenty nine thousand nine ninety nine rupees, तो आप ये कोड लगा सकते हो G S live, everything is in capital, ठीक है। उसके बाद अगर आपको कोई भी डाउट है अपनी प्रिपरेशन को लेके, चाहे वो मेंस आंसर राइटिंग है, न्यूज़पेपर को कैसे पढ़ना है, how to approach with the syllabus, decode कैसे करना है, पी वाई क्यूज कैसे पढ़ने हैं, तो you can contact me on Instagram G S underscore Gill zero seven, यही मेरा टेलीग्राम का हैंडल है। एंड if you want इस लेक्चर का पी डी एफ चाहिए आपको, मैं ये टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, आप यहां से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा स्कैन करके। चलिए, उसके बाद बात करते हैं टाइमलाइन की। टाइमलाइन की अगर हम बात करें तो तीनों लेवल्स पे जब हम इंडिपेंडेंस के लिए लड़ाई लड़ रहे थे उस वक्त के ऊपर भी आपको राजा राममोहन रॉय के बारे में पता होगा, जिन्होंने अगर हम बोलें कि पॉलिटिकल लेवल पे तो नहीं लेकिन सामाजिक लेवल पे सती के सती प्रथा के खिलाफ उन्होंने रिफॉर्म मूवमेंट्स चलाई। उसके बाद इंडिपेंडेंस के दौरान जो हमने पहले विमेन लीडर्स देखे, कादम्बिनी गांगुली जी, सरोजनी नायडू जी, है ना, और या अठारह सौ सत्तावन के टाइम पे बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मीबाई जी, तो उस टाइम पे भी प्रायर टू इंडिपेंडेंस भी विमेन को ग्रेटर रिप्रेजेंटेशन का जो एक आवाज थी भारत में वो थी। उसके बाद अगर बात करें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की तो वहां पे भी ये डिबेट था। एंड लास्टली अगर हम पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात करें तो वहां पे भी ये डिबेट था, और स्पेशली ये डिबेट शुरू होता है उन्नीस सौ सत्तर के टाइम पे। और अगर मैं आपको बोलूं कि उन्नीस सौ सत्तर के टाइम पे डिबेट शुरू होने का कारण ये था कि हमें इंटरनेशनल लेवल पे कुछ इंटरनेशनल लेवल यानी कि यूनाइटेड नेशंस ने हमसे कुछ मांगा कि भाई इंटरनेशनल विमेन्स ईयर आ रहा है उन्नीस सौ पचहत्तर का, उसके चलते हमें आप अपने जो विमेन हैं उनका स्टेटस बताइए क्या है। और फिर उनके कहने पे जब हमने स्टेटस एनालाइज करा तो हमें ये नीड महसूस हुई कि विमेन, अगर हम अकेडमिकली बोलें, एडमिनिस्ट्रेटिवली बोलें, लीगली बोलें, एजुकेशनली बोलें, हेल्थ वाइज बोलें, इंडिया में विमेन का स्टेटस बहुत बुरा है। और उसने हमें मोटिवेट करा कि हम विमेन को रिप्रेजेंटेशन दें। तो ये बात सच है, ठीक है। सबसे पहले अगर बात करें तो वीना मजूमदार जी थे, she was instrumental in this. अगर मैं आपको कहानी बताऊं तो उन्नीस सौ इकहत्तर में यूनाइटेड नेशंस भारत को रिक्वेस्ट करता है। वो रिक्वेस्ट ये थी कि उन्नीस सौ पचहत्तर में हम इंटरनेशनल विमेन्स ईयर मनाने वाले हैं, ठीक है, विमेन डे तो हम मनाते हैं, एट्थ ऑफ मार्च को आता है, राइट, तो इंटरनेशनल विमेन्स ईयर मनाने वाले हैं, तो उसके चलते हुए हमें आप जो स्टेटस है विमेन का भारत में उसके ऊपर एक रिपोर्ट दीजिए, ठीक है। तो इस रिपोर्ट को जो बनाने का काम भारत की उस टाइम की जो मिनिस्ट्री थी, education and social welfare ministry, उसको दिया जाता है। और उस मिनिस्ट्री के अंदर एक सी एस डब्ल्यू आई यानी कि committee on status of women in India बनाई जाती है।
जिनका जो मुख्य मेंबर थे उनमें वीना मजूमदार जी थे। और ये बाद में इस कमेटी ने जो अभी centre for women development studies Delhi में है उसमें इसको कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद इन्होंने रिपोर्ट निकाली। उस रिपोर्ट का ओरिजिनल बैकग्राउंड अगर आप जानना चाहो तो एक सौ निन्यानवे पेज की ये रिपोर्ट है, अच्छी रिपोर्ट है। अगर कभी भी एग्जाम क्लियर होने के बाद वक्त मिलता है तो आप देख सकते हो कि कैसे चेंज आया और किन पहलुओं पे चेंज लाया गया, राइट। तो इन्होंने एक रिपोर्ट निकाली जिनका नाम था टुवर्ड्स इक्वालिटी। इसमें इन्होंने बताया कि Indian state had failed in its constitutional responsibility to ensure the gender equality. और यहां से एफर्ट्स सारे के सारे शुरू हुए। हमें रियलाइज हुआ कि हम Women Empowerment के नाम पे अभी तक कुछ नहीं कर पाए, विमेन इक्वालिटी के नाम पे कुछ नहीं कर पाए, ठीक है। चलिए, उसके बाद नाइनटीन एटी सेवन में राजीव गांधी जी की गवर्नमेंट आई। उन्होंने एक चौदह मेंबर कमेटी बनाई और जो कमेटी उन्होंने बनाई वो बनाई तब के मार्गरेट अल्वा जो यूनियन मिनिस्टर थे, ये मार्गरेट अल्वा जी की तस्वीर है। उन्होंने एक नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान बनाया विमेन के लिए नाइनटीन एटी एट से लेके टू थाउजेंड तक, और उनकी कुछ तीन सौ तिरपन रिकमेंडेशंस थी, जिनमें से एक रिकमेंडेशन थी कि विमेन को रिजर्वेशन देना चाहिए पॉलिटिकल लेवल के ऊपर आके, ठीक है। लेकिन कुछ चीजें हुई, उसके बाद ये गवर्नमेंट फॉल हो गई एंड ये प्रैक्टिकली एक्चुअलाइज नहीं हो पाई चीज। उसके बाद नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट आई और जो तीन सौ तिरपन रिकमेंडेशंस में से एक रिकमेंडेशन थी, नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट ने जब लोकल बॉडीज लेके आई सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट ने, उन्हें वो जो मार्गरेट अल्वा जी की एक रिकमेंडेशन थी विमेन को रिजर्वेशन देने की पॉलिटिकल लेवल पे, वो इसमें इंप्लीमेंट करी और वो वुमेन रिजर्वेशन जो तैंतीस परसेंट की थी उसे मैंडेटरी बनाया गया। अगर आपको आप पढ़ोगे पंचायती राज को तो वॉलंटरी प्रोविजंस हैं, कंपलसरी प्रोविजंस हैं। कुछ चीजें ऐसी हैं जो स्टेट्स पे छोड़ी गई हैं कि आप अपने स्टेट्स का हिसाब किताब देख के इनको अमेंड कर लीजिएगा, कुछ कंपलसरी हैं। तो रिजर्वेशन विमेन के लिए कंपलसरी रखा गया था ऑल इंडिया लेवल पे, ठीक है। उसके बाद अगर आगे बढ़े तो जो पहली बार विमेन रिजर्वेशन का बिल था, आ, अगर हम पार्लियामेंट्री लेवल पे बात करें तो वो देवे गौड़ा जी की सरकार द्वारा नाइनटीन नाइंटी सिक्स में लाया गया था, जिसकी वजह से वो आर्टिकल था कि नाइनटीन नाइंटी सिक्स में सब कुछ फाइनलाइज हो चुका था, राइट। तो उसके उन्होंने बोला था कि वन थर्ड रिजर्वेशन हमें चाहिए पार्लियामेंट में और स्टेट लेजिस्लेचर्स में, ठीक है। लेकिन एमपीज ने उन्हें सपोर्ट करा, बट एमपीज जो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते थे या ओबीसी कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, उन्होंने ओपोजिशन करी। अभी उसका कारण क्या था वो समझना जरूरी है और अभी आपको समझ भी बेहतर तरीके से आ जाएगा। हमने क्या करा, Lok Sabha में तीन कैटे, दो कैटेगरीज को ही रिजर्वेशन है, S C and S T. O B C category को एजुकेशनल फील्ड में और जॉब्स में रिजर्वेशन है, बट Lok Sabha में नहीं है। तो ये जो ओबीसी के उस टाइम के लीडर्स थे, यूनाइटेड फ्रंट कोलिशन जिन और इनकी सरकार को उनकी सपोर्ट भी थी, ठीक है, तो उनका ही ऑपोजिशन आया और इसकी वजह से ये एक्चुअलाइज उस चीज को उस टाइम पे नाइनटीन नाइंटी सिक्स में देवेगौड़ा की सरकार नहीं कर पाई। और देवेगौड़ा जी की सरकार ने फिर एक सिलेक्ट कमेटी बनाई इस चीज को कंसिडर करने के लिए, और वो उस टाइम के जो कम्युनिस्ट लीडर थे गीता मुखर्जी, उनके अंडर बनाई गई।
और इस कमेटी में इक्कीस मेंबर्स थे। अगर आप जानना चाहो तो अभी आपको आइडिया हो जाएगा कि जो प्रेजेंट ममता बनर्जी वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर हैं वो भी इसमें थे, उमा भारती जी इसमें थे, और जो भारतीय जनता पार्टी के लीडर सुषमा स्वराज जी थे, है ना, तो जो late Sushma Swaraj ji, she has passed away, तो वो भी इस कमेटी के मेंबर थे। तो इस पैनल ने ये बोला कि जो सीट्स का कोटा है, है ना, तो उसमें जब तक ओबीसी को रिजर्वेशन नहीं होता तो ओबीसी को भी मिलना चाहिए, क्योंकि ओबीसी वुमेन की अगर रिप्रेजेंटेशन की बात करो तो ओबीसी को आप twenty seven percent reservation normally दे रहे हो, लेकिन जब वो कम्युनिटी की विमेन को रिप्रेजेंटेशन की बात दे, देने की बात पार्लियामेंट में होगी तब उनको रिप्रेजेंटेशन कौन दिलाएगा। तो इसके बाद भी बात ऐसे ही हुई। फिर आई आई के गुजराल जी की सरकार। जब आई के गुजराल जी की सरकार आई तो हुआ क्या कि नाइनटीन नाइंटी सेवन में जो देवे गौड़ा जी थे उनको रिजाइन करना पड़ा क्योंकि उनकी सपोर्ट विड्रू हो गई थी, और उसके बाद इन्होंने सरकार बनाई। सोलह मई उन्नीस सौ सत्तानवे को पहली बार जो बिल था वो लेके आए, लेकिन फिर से जो ओबीसी एमपीज थे उन्होंने ऑपोजिशन इसके खिलाफ पेश करा कि भाई हम नहीं चाहते, जब तक ओबीसीज को भी आप रिजर्वेशन प्रदान नहीं करोगे ये बिल हम पास नहीं होने देंगे, ठीक है। और उस टाइम पे जो प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर हैं बिहार के नीतीश कुमार जी, तो वो ये वाला लाइन लेड कर रहे थे कि जी ओबीसीज को भी जब तक रिजर्वेशन नहीं मिलेगी हम वुमेन रिजर्वेशन नहीं सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो उन्होंने ये बोला था कि टुडे अगर हम देखें thirty nine women members, only four belong to the O B Cs, कि अगर उनतालीस मेंबर हैं वुमेन के तो चार ओबीसी के मेंबर हैं, लेकिन the population of women is fifty percent and O B Cs are sixty percent, but is anyone speaking for the O B C women out of the fifty percent? तो कुछ इसी कंटेक्स्ट में जो हम अभी तक डिस्कस करते आ रहे हैं कि एससी एसटी वुमेन को रिजर्वेशन आप दिला दोगे, लेकिन ओबीसी के पास तो रिजर्वेशन ही नहीं है, तो ओबीसी वाली वुमेन को रिजर्वेशन कैसे मिलेगा? तो कुछ इसी नोट पे फिर से जब आई के गुजराल जी की सरकार आई तो उसमें भी ये बात फंस गई। उसके बाद आती है अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार। इसमें तो बहुत ज्यादा एक जो ड्रामेटिक सीन भी हो गया था कि जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार ने इस बिल को इंट्रोड्यूस करना चाहा तो उस टाइम के जो लॉ मिनिस्टर थे एम थम्बी दोराई, तो उन्होंने जब इस बिल को इंट्रोड्यूस करा तो ऑपोजिशन में एक लीडर थे जिनका नाम था आर जे डी के एम पी थे सुरेंद्र प्रकाश यादव, तो उन्होंने जब वो बिल प्रेजेंट कर रहे थे लॉ मिनिस्टर उनके हाथ से खींच लिया और खींच के पार्लियामेंट के फ्लोर पे उस बिल को फाड़ दिया, वुमेन रिजर्वेशन के बिल को, ठीक है। और उसके बाद इन्हीं के टाइम पे इलियास आजमी थे, वो बी एस पी के लीडर थे, तो उन्होंने ये माना कि भाई अगर आप रिजर्वेशन की बात कर रहे हो ओबीसी के साथ साथ मुस्लिम वुमेन को भी रिजर्वेशन देनी चाहिए, ठीक है। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि जयललिता जी ने सपोर्ट विड्रू कर ली, तो जो अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी उसको गिरना पड़ा। और उसके बाद फिर जब वापस से सरकार आई तो अप्रैल दो हज़ार में इलेक्शन कमीशन को बोला गया जी कि आप भी इस पे विचार करिए, है ना। तो जब विचार हुए, एम एस गिल जी थे, तो एम एस गिल इस टाइम पे एक्टिवेट हो गए थे, उन्होंने इलेक्शन कमीशन के जो भी रिकमेंडेशन थे, लेकिन वो एक्चुअली आपको ये देखना पड़ेगा जो आए वो मनमोहन सिंह जी की गवर्नमेंट के दौरान आए, ठीक है। तो मनमोहन सिंह जी की जब गवर्नमेंट आई तो इन्होंने तीन मुख्य पहलू पे काम करना चाहा। सबसे पहले तो इन्होंने ये बोला कि जी जो हम तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन है उसको लेके आएंगे। सेकेंडली इन्होंने ये बोला कि जो वन थर्ड सीट्स हैं विमेन के लिए उनको रिजर्वेशन, अगर मान लीजिए तैंतीस पर सौ सौ में से तैंतीस परसेंट का आप रिजर्वेशन देना चाह रहे हो तो वो रिजर्वेशन हम दे देंगे, लेकिन देंगे कैसे? सीटें सौ नहीं रहेंगी, सीटों को बढ़ा के एक सौ तैंतीस कर दिया जाएगा, ठीक है। तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन के लिए मनमोहन सिंह सरकार मानी। दूसरा उन्होंने बोला कि अगर रिजर्वेशन देनी है तो सौ से बढ़ाकर तैंतीस परसेंट सीटें बढ़ाई जाएंगी विमेन रिजर्वेशन देने के लिए। और तीसरा, उस टाइम पे जो एम एस गिल जी थे, जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को जब रिकमेंडेशन हो गई थी, वो तब से इलेक्शन कमीशन की जो कमेटी थी वो रिसर्च कर रही थी, उसकी एक रिकमेंडेशन देखने को आई। उन्होंने बोला कि जी अगर रिजर्वेशन देनी है तो इसको एट the party level भी इंप्लीमेंट किया जाए। पार्टी लेवल मतलब कि जब कोई भी पार्टी अपने कैंडिडेट्स को टिकट दे रही होगी तो उस टिकट एलोकेशन के दौरान भी वो रिजर्वेशन रखे कि तैंतीस परसेंट जो टिकट्स की एलोकेशन होगी वो विमेन को होगी, ठीक है। तो फिर उसके बाद जो छह मई दो हज़ार आठ को यूपीए गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करती है the constitution एक सौ आठवें अमेंडमेंट बिल दो हज़ार आठ राज्यसभा में। ये जो बिल था ये कुछ इसी पहलुओं पे Lok Sabha और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में रिजर्वेशन लेके आना चाहता था कि तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन दो, लेकिन कैसे दो, तैंतीस परसेंट सीट बढ़ा के। और लास्टली पार्टीज जब सीट एलोकेट करें तो वो भी कैसे करें, सीट एलोकेशन में भी तैंतीस परसेंट का जो टिकट है वो विमेन को दिया जाए। फिर ड्यू टू डिफरेंसेस कांग्रेस में खुद में ही डिफरेंसेस आ गए कांग्रेस के कैबिनेट में, एंड कुछ इस तरह से जो कांग्रेस गवर्नमेंट भी थी वो भी फेल हो गई इस बिल को लाने के लिए। फिर दो हज़ार चौदह में आ, मोदी गवर्नमेंट आई, है ना, बीजेपी की गवर्नमेंट आई। तो जब बीजेपी की गवर्नमेंट आई तो जो इनका मैनिफेस्टो था, ठीक है, उसको संकल्प पत्र बोला जाता था, बोला जाता भी अभी दो हज़ार चौदह वाला भी उन्नीस वाला भी। तो संकल्प पत्र में पहली बार इस गवर्नमेंट ने मेंशन करा था कि हम कुछ ऐसा लेके आएंगे दो हज़ार चौदह में भी। लेकिन दो हज़ार चौदह वाली जो इनका टाइम पीरियड था चौदह से उन्नीस तक का, उस टाइम में ये नहीं ला पाए। लेकिन उस टाइम में भी इन्होंने जो वो Women Empowerment थी वो कुछ और स्कीम्स, जैसे कि आप उज्ज्वला स्कीम लगा लीजिए, उनके थ्रू पूरा करना चाहा। लेकिन दो हज़ार उन्नीस में जब ये सरकार फिर से आई तो इनके संकल्प पत्र में फिर से ये बात थी कि जी हाँ, हम फिर से women reservation, women empowerment, women reservation के जरिए लेके आएंगे। और उसी के चलते हुए जो और भी कदम है सरकार के Women Empowerment को लेके, जैसे कि ट्रिपल तलाक, स्वच्छ भारत अभियान में भी विमेन की एम्पावरमेंट को फोकस करा गया है। और लास्टली जो ये वाला सरकार का कदम रहेगा, this will be a landmark step, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो तो ये आर्टिकल उसी चीज को दर्शाता है जो आज इंडियन एक्सप्रेस के फ्रंट पेज पे है। अगर हम इसका एनालिसिस देखें, पॉजिटिव एस्पेक्ट, सबसे पहले तो जो Gender Equality है उसको अचीव करने में मदद करेगा, क्योंकि अगर हम एससीज को, एसटीज को रिजर्वेशन कुछ इस क्राइटेरिया पे दे रहे हैं कि इन कम्युनिटीज ने हिस्टोरिक रॉन्ग्स फेस करे हैं और उनको अभी सप्लीमेंट करने के लिए हम इनको रिजर्वेशन दे रहे हैं ताकि वो चीजें सही हो जाएं समाज में।
कभी भी अगर रिजर्वेशन की बात उठती है तो इकोनॉमिक लेवल पे इसको इस वजह से नलिफाई करा जाता है कि रिजर्वेशन इकोनॉमिक बेनिफिट्स देने वाला प्रोग्राम नहीं है। रिजर्वेशन है तो है सिर्फ हिस्टोरिक रॉन्ग्स को सही करने के लिए। अगर आप इकोनॉमिक एम्पावरमेंट देख रहे हो उसके लिए सरकार के प्रोग्राम्स हैं जैसे M G NREGA etcetera, economic empowerment सरकार वैसे कराएगी। रिजर्वेशन सिर्फ एक ही पर्पज के लिए, जो हिस्टोरिक रॉन्ग्स इन कम्युनिटीज ने फेस करे हैं उनको हमें अभी वापस से सही करना है। तो अगर हिस्टोरिक रॉन्ग्स की बात आती है तो विमेन ने भी सबसे ज्यादा या उन कम्युनिटीज के बराबर के हिस्टोरिक रॉन्ग्स फेस करे हैं, ठीक है। जैसे आप सती प्रथा लगा लीजिए, विमेन को बाहर नहीं जाने दिया जाता था, पर्दा प्रथा लगा लीजिए, all these kind of things are historic wrongs which have been faced by the women, ठीक है। चलिए उसके बाद कास्ट ग्रुप्स वाला एंगल आता है, फिर जेंडर कोटा का एंगल आता है। इन सबको किसी दिन विस्तार में इस बात पे डिस्कस करेंगे कि अगर जो ये सरकार मूव लेके आती है तो इसका एनालिसिस क्या निकलेगा और मेंस में आप कहां पे इसको इनकलकेट कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप जेंडर कोटा देखो तो without a gender quota women की जो रिप्रेजेंटेशन है ये बिल्कुल मार्जिनल रहेगी, क्योंकि अभी भी आप देख लीजिए Women Empowerment होती आ रही है, लेकिन स्टिल Lok Sabha में परसेंटेज कितनी है, fourteen point nine four percent, यानी कि पंद्रह दशमलव के आसपास, ठीक है। उसके बाद आप पंचायत में देखो तो पंचायत में पॉजिटिव एस्पेक्ट ये निकल के आता है, जो मैंने आपको बात बताई थी कि सरकार के थी वो एग्जाम्पलरी काम करी, वो एग्जाम्पलरी डीड ये थी कि अगर हमने पंचायत में रिजर्वेशन दी है तो उसने एम्पावरमेंट दिला के दी है, तो उस केस स्टडी के बेसिस के ऊपर भी ये एक पॉजिटिव एस्पेक्ट का काम करेगा। एंड लास्टली अगर हम वोट शेयर की बात करें, वोट शेयर का मतलब होता है कितनी विमेन, भारत अगर डेमोक्रेसी है तो विमेन भी उसके सिटीजन है। आइडियली डेमोक्रेसी में सिटीजन्स की राय होती है कि कौन सी सरकार बनेगी, तो उस वोट शेयर में तो विमेन की रिप्रेजेंटेशन बढ़ रही है, लेकिन एज अ लीडरशिप रोल में ये वाला मूव उनकी रिप्रेजेंटेशन बढ़ाएगा, ठीक है। एंड लास्टली जो हम चैलेंजेस की बात कर रहे थे, सबसे बड़ा चैलेंज आएगा एक्सेप्टेंस का, और उसमें सबसे बड़ा रोल होगा आप लोगों का, ठीक है। तो आप लोगों को मेंटली विमेन को अपना लीडर एक्सेप्ट करना पड़ेगा, उनमें विश्वास जताना पड़ेगा कि हाँ अगर घर में एक मां सारा घर चला सकती है तो these are also women who can run the nation, right. So that was analysis for today's video. I hope you like it. What are your comments about it, कि कैसा रहेगा सरकार का ये decision? Do mention in the comments. I would be eagerly waiting to know that. Uh, That was it for today's video. See you guys in the next one.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।